अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो आप लोग। इस वीडियो में saudi अरब का visa stamping और vfs से जुड़ी कुछ अपडेट है वो शेयर करूंगा, तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। vfs का इतना बड़ा इशू चल रहा है ना लोगों के साथ में कि ये टॉपिक को मैं अवॉइड कर ही नहीं पा रहा हूँ। और भी बहुत सारे टॉपिक्स है, उस पर वीडियो बनानी है, लेकिन टाइम बिल्कुल भी मैनेज नहीं हो पा रहा। और मुझे काफ़ी अच्छा लगता है जब आप लोग अपना फीडबैक मुझसे शेयर करते हो। देखिए, आज एक भाई ने काफ़ी अच्छा फीडबैक शेयर किया मुझे। कोलकाता में उनका अपॉइंटमेंट था, उनका फैमिली गए हुए थे, उनकी वाइफ बेटी गए हुए थे और शादी था, जिसके वजह से उनके वाइफ ने मेहंदी लगाई हुई थी। vfs वालों ने मेहंदी के वजह से उनका वीज़ा प्रोसेसिंग को रोक दिया, ये बोल करके कि आपका मेहंदी है लगा हुआ है। पता नहीं उनका फिंगर में कुछ मसला आया होगा या क्या, I don't know. मैंने पूछा भी उनसे, लेकिन वो सही से मुझे बता नहीं पाए। जहाँ तक मुझे लगता हो सकता है बायोमेट्रिक्स काम नहीं किया होगा मेहंदी उहदी की वजह से। तो ये एक इम्पोर्टेंट पॉइंट है। आ, लड़की लोग ज़्यादा एक्साइटेड हो जाती है, खुश हो जाती है अक्सर कि saudi आएंगे मेहंदी उहदी लगाते हैं। वीज़ा वगैरह काम कर लीजिए, उसके बाद मेहंदी लगाइएगा आप लोग। आ, इसके बाद दूसरा देखिए, नाम। नाम का स्पेलिंग में एक भी अगर वर्ड इधर उधर है, एग्जाम्पल पे बता रहा हूँ, अगर मान लो किसी का नाम हसन है, H A S A N Hasan, उनके वाइफ का पासपोर्ट में S A double S A N है, एक एस जो है ज़्यादा है, तो उनको कोर्ट से एफिडेविट कराना पड़ेगा, ये लाजमी है, नहीं तो फिर आपका काम रुक जाएगा। वो लोग बोलेंगे ये करवा के लाइए, तो कोर्ट का एफिडेविट आप करवा के जाइए अगर नाम का स्पेलिंग गलत है। वकील लोग उसमें लिख देता है कि इनका जो नाम है एक्चुअल में ये है, ये नहीं है। तो ये अगर आप करा के जाओगे तो आपका visa stamping हो जाएगा, आपको वापस लौटना नहीं पड़ेगा। ये दोनों पॉइंटर्स बहुत इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। इसके बाद और भी देखिए, कुछ लोगों का जो डाउट है वो मैं बता दे रहा हूँ। जो लोग vfs का अपॉइंटमेंट शेड्यूल करते हैं, जब से ये vfs आया ना, तब से मैं रोज़ लोगों का vfs का अपॉइंटमेंट लेता हूँ, पाँच छः तो रोज़ लेता ही हूँ। तो अभी उनका पोर्टल का मुझे लगभग बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस हो गया, बहुत ज़्यादा हो गया। अभी देखिए, ये जो मैं आपको मेरा एक्सपीरियंस बता रहा हूँ, आप में से बहुत कम लोगों को पता होगा ये चीज़। पाँच लोग से ज़्यादा एक बार में आप अपॉइंटमेंट शेड्यूल मत करना, नहीं तो एरर आएगा। ये पहला चीज़। अगर छः लोगों का कर रहे हैं ना, अब देख लेना वहाँ पे एरर आएगा, होगा नहीं। हालांकि वो वहाँ पे मेंशन करें कि दस लोगों का कर सकते हैं, लेकिन होता नहीं है। पाँच लोग का ही करना, नहीं तो टाइम बर्बाद हो जाएगा। दूसरा, नाम जो लिखते हैं, पता नहीं आप लोगों के साथ ये हुआ है या नहीं, मेरे साथ में तो हुआ है। कुछ लोगों का नाम इतना बड़ा रहता है, चार नाम लिखा हुआ रहता है उनका, मैं तो देख के हैरान हो जाता हूँ। तो और क्योंकि पासपोर्ट पे जो नाम है वो मैंडेटरी कॉलम में फिल करना ही है, तो नाम भी अगर बहुत बड़ा है ना तो आपको सही से एडजस्ट करना पड़ेगा। vfs का भी पोर्टल में tasheer का नाम का लेटर तीस होना चाहिए, तीस से ज़्यादा अगर है एक कॉलम में तो एरर आएगा। ये भी एक इम्पॉर्टेंट पॉइंट। इसके बाद दूसरा, बहुत लोग फास्ट फास्ट करने की कोशिश करते हैं, बैक जाते हैं, नेक्स्ट जाते हैं। ज़्यादा फास्ट मत कीजिएगा। अगर आप ज़्यादा फास्ट फास्ट कीजिएगा ना, नेटवर्क एरर आ जाएगा, फिर उसका कोई समाधान नहीं होगा। कब होगा वो नेट पे डिपेंड करेगा। इसके बाद मिशन को लेके अभी भी लोगों में कन्फ्यूज़न है, भाई कहाँ रहते हैं लोग, समझ में नहीं आ रहा। मेरे चैनल पे vfs का प्लेलिस्ट है, मैंने ऑलरेडी बता दिया है। दिल्ली अगर आप सेलेक्ट करोगे तो दिल्ली के अंडर में जो मिशन है वहीं पे जाना है। मुंबई अगर है आपका वीज़ा तो मुंबई के अंडर जो मिशन है वहाँ पे जाना है। अभी देखिए एक बंदा मुंबई सेलेक्ट किया, बंदा कहाँ का है, कोलकाता का है, और मुंबई सेलेक्ट कर लिया। मतलब हद है, लोग एकदम अवेयर होना नहीं चाहते, वीडियो नहीं देखते, इसलिए परेशान रहते हैं। और व्यूज़ देख के समझ में आ रहा है मेरे को, ग्यारह बारह हज़ार बीस हज़ार लोगों ने ही देखा है और ये लाखों लोग परेशान हैं। तो ये बहुत सीरियस मैटर है। आ, इसके बाद देखिए कुछ लोगों में क्या बात चल रहा है, अभी भी एजेंट के चक्कर में ध्यान दे रहे हैं कि बिना गए भी हो जा रहा भाई, बात सही है क्या, ऑफिस वाले बोल रहे हैं मैं करा दूंगा। तो ये शॉर्टकट वाला तरीके को आप लोग इग्नोर कीजिए। ये शॉर्टकट के वजह से ही ये ये सब कुछ लागू हुआ है। अभी भी आप लोग एजेंट लोग का चक्कर में रहेंगे, बिना गए काम हो जाएगा सोचोगे, पैसा भी जाएगा, टाइम भी लगेगा और काम भी नहीं होगा। मेरे बात याद रखिए, बहुत सिंपल प्रोसेस है यार, पूरा मैंने गाइड कर दिया आप लोगों को। ऑनलाइन वीज़ा अप्लाई करो, वीज़ा अप्लाई करने के बाद ऑनलाइन अपॉइंटमेंट शेड्यूल करिए, अपने फैमिली को एक दिन भेजिए, हो गया काम ख़त्म। मैं समझ सकता हूँ जो लोग दूर से हैं, गांव एरिया से बिलोंग करते हैं, उनको बहुत ज़्यादा दिक्कत होता है। और vfs का रूल लागू होके हमारे हमारे लिए कुछ अच्छा होने रहा, खर्चा भी ज़्यादा है, परेशानी भी ज़्यादा है, I can understand, लेकिन हम लोग कुछ कर नहीं सकते इस पर। जो रूल लागू हो गया इसको अब अवॉइड किया नहीं जा सकता और यही चलेगा, याद रखिए आप लोग। जितने भी डेवलप कंट्री है उधर यही सारा रूल है। आगे इंशाल्लाह अगर सब कुछ सही रहा, गवर्नमेंट इस चीज़ को नोटिस करी, लोगों को दिक्कत हो रहा, तो vfs का सेंटर्स बढ़ सकते हैं। आने वाले दिनों की मैं बात कर रहा हूँ, अभी फ़िलहाल खुद से करना है, अवेयर रहिए सारे रूल से। इसके बाद एक और बड़ा डाउट है लोगों में कि ये पासपोर्ट कब तक आएगा। इसको आप लोग ट्रैक कर सकते हो। आप उनका वेबसाइट में ट्रैक स्टेटस का ऑप्शन है, वहाँ पे आप अपना रेफरेंस नंबर डालना या passport number, date of birth, वहाँ पे दिख जाएगा आपका पासपोर्ट उन्होंने भेजा या नहीं भेजा। जिन्होंने कोरियर का सर्विस लिया है उनको वहाँ पे दिख जाएगा डिस्पैच हो गया, वेट करिए कोरियर का। जिन्होंने पिकअप करने का लिया है सर्विस वो जाके पिकअप कर सकते हो, वहाँ पे दिख जाएगा ऑलरेडी। अब देखिए कुछ लोगों के साथ क्या मसला हो रहा है कि एक दो फैमिली मेम्बर का आ जा रहा पासपोर्ट, उनका सब कुछ हो गया, लेकिन एक दो लोगों का पेंडिंग है। ये क्यों होता है? ये हो सकता है, इसमें हैरान होने वाली बात नहीं है, पहले भी होती थी। ये इसलिए होता है क्योंकि सऊदी कॉन्सुलेट के तरफ से भी वेरीफाई किया जाता है।
है ना। हालांकि vfs वाले 90% तो काम कर ही देते हैं, रैंडम कभी-कभी एम्बेसी वाले भी चेक करते हैं, क्रॉस चेक। उस समय अगर उनको कुछ दिखता है इधर उधर या कोई डाउट रहता है तो उसको फिर सही से चेक करने में टाइम लग सकता है, तो ये एक वजह हो सकता है। तो इसमें उतना घबराने वाली बात नहीं है। तो इस वीडियो में फ़िलहाल इतना ही। जो भी मैंने आपको इन्फॉर्मेशन शेयर किया, उम्मीद करूँगा ये इन्फॉर्मेटिव रही होगी। चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, क्योंकि इस तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आप लोगों को आगे भी मिलते रहेंगे। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।